हेलो क्यूटीज़, आज हम बात करने वाले हैं attorney woo की एपिसोड 11 की। एपिसोड शुरू होता है एक गैम्बलिंग डेन में। तीन आदमी बैठ के गैम्बल कर रहे होते हैं और तभी उनमें से एक आदमी फ़र्स्ट प्राइज़ जीत जाता है लॉटरी का, जिससे वो तीनों लोग बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और फिर दूसरी साइड दिखाते हैं young woo भी बहुत खुश थी, वो जुनू का वेट कर रही थी। मगर जैसे ही जुनू आता है तभी young woo के पास फ़ोन आ जाता है कि उसको मीटिंग ज्वाइन करनी है और उसको वहाँ से जाना पड़ता है। पर जैसी वो कॉन्फ्रेंस रूम में जाने वाली थी उसको क्लाइंट दिख जाता है। वो क्लाइंट अपनी वाइफ को अपनी कमर पे पिगी बैक राइड की तरह ला रहा होता है क्योंकि उसकी वाइफ की हील्स टूट गई थी, तो जिससे वो अपने आप को और चोट ना पहुंचा पाए, तो उसको इस टाइप से लेके आ रहा था। तो उनकी बातों से ये पता चलता है कि मतलब दोनों काफ़ी गरीब हैं। तो उनका क्लाइंट इल्सू ये बताता है कि कैसे वो लोग लॉटरी जीत गए थे और जब उन्होंने उस पर पैसा लगाया था तो उससे पहले ही उन्होंने तीनों ने डिसाइड कर लिया था कि अगर उन तीनों में से कोई एक भी जीतता है तो लॉटरी का पैसा तीनों में बराबर बराबर बढ़ जाएगा। बट अनफॉर्चुनेटली जिस इंसान ने लॉटरी का टिकट जीता वो अब उन्हें पैसे देने से मना कर रहा है। अटॉर्नी चुंग उनकी बात सुनते हैं और ये भी बताते हैं कि ये तो बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाएगा कि तुमने ऐसी कोई डील करी थी क्योंकि तुम्हारे पास कोई रिटन एग्रीमेंट नहीं है और तो और तुमने ये काम एक गैम्बलिंग डेन में किया था जो कि इलीगल है। बट इल्सू बहुत ज़्यादा कर रहा था कि प्लीज़ आप हमारा केस लड़ लो, किसी भी तरीके से हमें पैसा जिता दो। वो बताता भी है कि इतने ज़्यादा रुपए की लॉटरी थी और वो अपने तीसरे वाले आदमी को भी यहाँ पे ले आएगा, जिससे हम प्रूव कर सकते हैं कि हम तीनों में ये बात हुई थी कि पैसा बराबर बराबर बंटना है। सो यून रात भर ऑफिस में काम कर रही थी और तभी उसको कॉल आती है उसके करंट बॉयफ्रेंड की। वो काफ़ी अच्छा सा दिखाया था और मतलब चार्मिंग भी था वो। सो उनको एक कॉकटेल भी देता है कि ये तुम्हारे लिए हेल्प करेगी, तुम इतना काम कर रही हो, उसके लिए फ्लावर्स भी लाता है। मगर इसी एपिसोड के बाद में पता चलता है कि ये सब ऐसी दिखावा था, वो सब लड़कियों के साथ ऐसे ही करता था और वह हमेशा उन लड़कियों के पीछे ही जाता था जिनकी जॉब अच्छी है, जैसे डॉक्टर्स, लॉयर्स या अच्छी जॉब वाली, जिससे पहले वो लड़कियों को ऐसे फंसा सके और बाद में उन लड़कियों से उनके पैसे लूट सके। नेक्स्ट डे young woo उस गैम्बलिंग डेन में जाती है और वहाँ पे वो काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है क्योंकि वहाँ पे निकनेम उन लोगों के कुछ ऐसे ही थे। एक लड़की का नाम कॉफ़ी शॉप था जो वहाँ पे ड्रिंक्स सेल करती थी और एक का नाम एस्ट्रे था। एस्ट्रे सिगरेट्स के लिए नहीं था बट उस लड़के का नाम था जो वहाँ पे छोटे मोटे काम किया करता था। तो एस्ट्रे ने उन लोगों की बात भी सुनी थी जब उन्होंने प्रॉमिस किया था कि तीनों में बराबर बराबर बटेंगे, बट वो इस बात को कोर्ट में टेस्टिफाई करने के लिए तैयार नहीं हो रहा था, उसको डर लग रहा था। हैनबेडा लॉ फर्म में दिखाते हैं young woo जुनू को अपने ऑफिस से देखे जा रही थी।
जिसे देख के एकदम से पहले तो जुनू शॉक्ड हो जाता है, फिर वो खुश हो जाता है कि young woo उसको देखे जा रही है। फिर वो जैसे उसके ऑफिस की तरफ जा ही रहा था उससे मिलने के लिए, तभी वहाँ पे आके कोई आदमी जुनू से बातें करने लगता है केस के बारे में। मगर फिर भी जुनू अपना हाथ विंडो पे रख देता है और फिर young woo भी अपना हाथ रख देती है, तो दोनों के बीच में काफ़ी ब्यूटीफुल सा मूवमेंट हो जाता है। कोर्ट में डिफेंस लॉयर ये कहता है कि ऐसा कोई क्लेम था ही नहीं, ऐसा कोई प्रॉमिस इन लोगों के बीच में हुआ ही नहीं था, क्योंकि इसके बीच कोई एविडेंस है ही नहीं जो ये प्रूव कर सके कि ऐसा कोई प्रॉमिस किया गया था। अटॉर्नी जुंग कहते हैं कि नहीं, ऐसा प्रॉमिस हुआ था और हमारे पास एक विटनेस भी है, मगर तभी जुनू आके बताता है कि वो विटनेस भाग चुका है। तो ट्रायल के बाद हैनबड़ा लॉ फर्म का क्लाइंट ये कहता है कि क्यों ना हम जो विटनेस है अपनी ही बना लें, किसी को पैसे दे दें और वो हमारे कोर्ट में आके कह दे कि मैंने सुना था ये सारी बात, मगर young woo बिल्कुल मना कर देती है कि नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। young woo देर रात तक ऑफिस में काम कर रही थी और तभी वो जुनू को वीडियो कॉल करती है। young woo जुनू से कहती है कि वो उसके दिमाग में एकदम से ऐसे आया जा रहा है जैसे वेल्स उसके दिमाग में आती रहती हैं और ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि वेल्स के अलावा उसके दिमाग में कुछ चीज़ ऐसी आ रही है। जब young woo ने फ़ोन किया था वो तो बस उसका चेहरा देख के ही फ़ोन कट करने वाली थी, उससे कह रही थी कि मैं तुम्हें मिस कर रही थी और मैं तुम्हें देखना चाहती थी, और जैसे वो फ़ोन कट करने वाली थी तो जुनू उसको रोकता है कि बस तुम मुझे देखना ही चाहती थी, कोई बात नहीं करनी, और फिर वो थोड़ी सी बात करते हैं। कोर्ट में क्लाइंट्स एक विटनेस को ले आते हैं और वो विटनेस ये कह देती है कि हाँ, मैंने सुना था जब इन तीन लोगों ने प्रॉमिस किया था, जिसे सुन के मिस्टर हैन जिसने ये लॉटरी जीती थी वो ये कहता भी है कि ये लड़की झूठ बोल रही है, इसका तो इल्सू के साथ चक्कर चल रहा है, इसलिए ये सब कुछ करना चाह रही है। मगर वहाँ पे उसकी कोई बात सुनता नहीं है और इस तरीके से वो लोग केस काफ़ी हद तक जीत ही जाते हैं कि अब पैसा तीनों में बराबर बराबर बटेगा। young woo जैसे ही घर पे जाती है, उसके फादर टेसुमी की बातों को ही सोच रहे थे कि अगर young woo को बॉस्टन ले जाएं तो वहाँ पे किसी अच्छे डॉक्टर को दिखा सकते हैं। तो वो young woo से पूछ लेते हैं कि क्या वो कभी चाहती थी कि किसी अच्छे से डॉक्टर की हेल्प मिले उसको। तो young woo कह देती है कि हाँ, एक टाइम था जब उसे लगता था कि किसी अच्छे डॉक्टर को देखना चाहिए। और इसे सुन के young woo के फादर थोड़े सैड हो जाते हैं कि उसकी बेटी कितना कुछ फेस कर रही थी। नेक्स्ट डे इल्सू young woo से मिलने आता है, उसको thank you बोलता है कि तुम्हारी वजह से हम ये केस जीत गए, और उसको गिफ्ट भी दे रहा होता है। और फिर वो कोई गिफ्ट ऐसे नहीं लेती, तो इल्सू उसके लिए गिम्बैप लाया होता है जो उसकी वाइफ ने बनाए थे। फिर वो ये भी पूछता है कि जैसे अब मैंने ये लॉटरी जीती है और अब मैं अगर डिवोर्स ले लूँ तो क्या ये लॉटरी वाले पैसे भी हम दोनों के बीच में बटेंगे। तो young woo को कुछ लगता तो है, कि ये कैसी बातें कर रहा है। वो चोई सी उनसे ये बात डिस्कस भी करती है, बट क्योंकि young woo अपने केस दूसरों के साथ डिस्कस नहीं करती थी तो चोई सी यून कहती है कि हम उन सबको कुछ कैरेक्टर्स में चेंज कर सकते हैं। जैसे जो उनका क्लाइंट था इल्सू, उसका नाम वो रख देता है मिस्टर सॉल्ट, उसकी वाइफ का नाम मिस पेपर, और अटॉर्नी young woo का रख देते हैं सोय सॉस। इन कैरेक्टर्स के हिसाब से तब young woo उनको सिचुएशन समझा पाती है कि ऐसा ऐसा हो रहा है। तो उससे कंक्लूज़न ये निकलता है कि उनको मिस पेपर को वार्न करना चाहिए, बट young woo ऐसा कर नहीं सकती थी क्योंकि मिस्टर सॉल्ट उसका क्लाइंट था इल्सू। तो वो अटॉर्नी चुंग से बात करने जाती है, उनसे डिस्कस करती है। तो अटॉर्नी चुंग खुद ये कह देते हैं कि वो ऐसा नहीं कर सकती है क्योंकि ये लॉ के ख़िलाफ़ है, क्योंकि इल्सू उनका क्लाइंट है। तो अभी young woo को एक आइडिया आता है, वो वहाँ पे गिम्बैप देखती है क्योंकि उसकी वाइफ गिम्बैप का रेस्टोरेंट चलाती थी। तो young woo jun hoo के साथ उसके रेस्टोरेंट पे चली जाती है और वहाँ पे वो उसकी वाइफ को इनडायरेक्टली कुछ बताने की कोशिश करती है कि शायद वो डिवोर्स देने वाला है। नेक्स्ट डे वो औरत इल्सू की वाइफ हैनमडा लॉ फर्म में आती है और उन लोगों को बताती है कि उसका हस्बैंड उसको डिवोर्स देना चाहता है और वो उसे और उसके बच्चों को मारता पीटता भी है। young woo उससे पूछती है कि क्या उसके पास प्रूफ है कि उसके हस्बैंड ने उससे कहा हो कभी कि अगर मैं लॉटरी जीतूंगा तो उसके पैसे मैं तुम्हें भी दूंगा। वो कहती है कि उसने कोशिश तो की कोई प्रूफ मिल जाए, बट उसके हस्बैंड ने उसे कुछ भी नहीं दिया। फिर अटॉर्नी चुंग कहते हैं कि उसको कोई और लॉयर ढूंढ लेना चाहिए क्योंकि वो लोग उसके हस्बैंड के लॉयर्स हैं, तो इस टाइप से ये ठीक नहीं रहेगा और वो उसको सजेस्ट करते हैं कि किसी और को देख लो। young woo और jun hoo उसके साथ उसके रेस्टोरेंट में जाते हैं और वहाँ पे वो देखती है कि उसका हस्बैंड उसको डिवोर्स पेपर पकड़ा देता है साइन करने के लिए। और जब वो वहाँ से जा रहा होता है वो कार में बैठ जाता है और तभी अचानक से एक ट्रक कार को हिट करता है और वो वहीं के वहीं मर जाता है। और ये सब देख के young woo को पैनिक अटैक आ जाता है। वो बहुत ज़्यादा ऐसे कपकपाने सी लगती है, चिल्लाने लगती है और फिर उसको वहाँ पे jun hoo संभालता है, वो उसको कस के पकड़ लेता है और तब जाके young woo थोड़ी ठीक हो पाती है। क्योंकि अब इल्सू मर चुका था तो उसकी सारी वेल्थ उसके नेक्स्ट ऑफ किन को जानी थी जो कि उसकी वाइफ थी, तो उसकी वाइफ को सारे पैसे मिल जाते हैं। young woo जुनू को thanks बोलती है कि उसने उस दिन उसकी बहुत हेल्प की थी और जुनू कहता है कि जब भी young woo को उसकी ज़रूरत होगी वो हमेशा उसके साथ होगा। और फिर वो दोनों किस करने लगते हैं और इस बार इन दोनों को किस करते हुए young woo के पापा देख लेते हैं। फिर दिखाते हैं टेसन लॉ फर्म में अटॉर्नी क्विन टेसुमी से मिलते हैं और उससे कहते हैं कि वो उसके लॉ फर्म में काम करना चाहते हैं और ब्लैकमेल के तौर पे उससे ये भी कह देता है कि मुझे पता है कि तुम्हारी बेटी young woo है।
और अगर तुम इस बात को छुपाना चाहती हो तो तुम मुझे यहाँ पे जॉब दे दो। बट टेसुमी कहती है कि इतना ही काफ़ी नहीं है, तुम्हें मेरा सीक्रेट पता है, चलो ठीक है, बट तुम उसके लिए कैपेबल भी होने चाहिए। अगर तुम में इतनी हिम्मत है तो young woo को हैनबड़ा लॉ फर्म से निकलवा दो और तुम्हें यहाँ पे जॉब मिल जाएगी। और इसी सीन के साथ ये एपिसोड फिनिश हो जाता है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and bye bye till next video.